पिछले दो दिनों से भारतीय क्रिकेटर विराट कोहली और बॉलीवुड एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा की शादी की चर्चाएं जोरों पर हैं। सूत्रों के मुताबिक दोनों 12 दिसंबर 2017 को इटली में शादी करने वाले हैं, लेकिन आपको बता दें कि बीती रात ही दोनों ने स्विटजरलैंड के लिए फ्लाइट पकड़ी है। जी हां, अब एक और नई खबर आ रही है कि अनुष्का शर्मा ने मुंबई से स्विस एयरवेज की फ्लाइट ली है, जबकि विराट ने दिल्ली से स्विटजरलैंड के लिए फ्लाइट पकड़ी है। सूत्रों के अनुसार विराट ने दिल्ली एयरपोर्ट पर अपना चेहरा आधा छिपाया हुआ था, जिससे ज्यादातर लोग उन्हें एयरपोर्ट पर पहचान ही नहीं पाए। विराट दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट रात को करीब ग्यारह दशमलव तीन शून्य बजे पहुंचे थे। स्विटजरलैंड के लिए उनकी फ्लाइट रात दो दशमलव चार पाँच बजे की थी। वहीं अनुष्का शर्मा मुंबई एयरपोर्ट पर अपने परिवार के साथ नजर आई थीं। अनुष्का के साथ उनके पापा अजय कुमार शर्मा, मम्मी आशिमा शर्मा और भाई करणेश शर्मा भी मौजूद थे। अनुष्का भी एयरपोर्ट पर मीडिया के सवालों का जवाब बिना दिए ही जल्दी से अंदर चली गईं। वैसे अनुष्का के स्पोक्स पर्सन ने शादी की खबरों का खंडन किया है, लेकिन अटकलें तो यही कह रही हैं कि दोनों की शादी का प्रोग्राम 9 दिसंबर से ही शुरू होने वाला है। सूत्रों की माने तो विराट के परिवार और करीबी दोस्तों ने पहले से ही मिलान, इटली के लिए टिकट बुक करा ली है। आपको बता दें कि अनुष्का शर्मा के फैमिली पंडित भी उन लोगों के साथ गए हैं। खबर है कि विराट के कोच राजकुमार शर्मा, जो दिल्ली के अंडर तेईस टीम के कोच भी हैं, उन्होंने भी छुट्टी के लिए अप्लाई किया है।